अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को ट्वेल्थ क्लास के उर्दू के कहकशां के किताब से चैप्टर नंबर थर्टीन पढ़ाने जा रही हूँ, जिसका नाम है Mera safar. देखिए, ये चैप्टर जो है Mera safar नाम का, ये एक नज़्म है यानी कि कविता है। और इस चैप्टर के जो लेखक है ali sardar jafri, इनके बारे में मैं आप लोगों को ऑलरेडी इसके पहले वाले वीडियो में बता चुकी हूँ। जब चैप्टर नंबर ट्वेल्व पढ़ा रही थी ना, जिसका नाम था गुफ्तगू, उस चैप्टर को भी ali sardar jafri ने ही लिखा था। तो उसी मतलब चैप्टर नंबर ट्वेल्व में ही ali sardar jafri के बारे में सारी चीज़ें बता चुकी हूँ। अब चैप्टर नंबर थर्टीन यानी कि Mera safar नाम के इस कविता को भी ali sardar jafri ने ही लिखा है, तो वापस ali sardar jafri के बारे में दोबारा क्या ज़रूरी है जानना, आप चैप्टर नंबर ट्वेल्व पढ़ लीजिए, ali sardar jafri के बारे में जान लीजिए। अब इसमें हम लोग डायरेक्ट चैप्टर को पढ़ेंगे यानी कि Mera safar नाम के इस नज़्म यानी कि इस कविता को समझेंगे। चलिए मैं आप लोगों को इस कविता के प्रत्येक लाइन का जो है ना पढ़कर उसका मतलब समझाती हूँ। लेकिन उससे पहले Mera safar आखिर इस चैप्टर में बताया क्या गया है ये समझिए। देखिए, हर इंसान का जो है ना जब वो जन्म लेता है उसी वक्त से उसकी ज़िंदगी का सफ़र स्टार्ट हो जाता है, शुरुआत हो जाती है, ठीक है। और वो अपनी ज़िंदगी में हज़ारों लाखों सफ़र करता है, चाहे वो कहीं जाने का सफ़र जर्नी क्यों ना हो, या फिर पैसा कमाने की सफ़र, या फिर सफल इंसान सक्सेस पाने की सफ़र क्यों ना हो, तो हर इंसान अपने अपने सफ़र में लगा रहता है, ठीक है। तो इस चैप्टर के जो लेखक हैं ali sardar jafri, वो अपनी ज़िंदगी के सफ़र के बारे में बता रहे हैं कि वो अपनी ज़िंदगी की हर सफ़र को पूरा कर चुके हैं, बस उनका एक अंतिम सफ़र है, वो है मौत, ठीक है। और मौत के सफ़र को उन्होंने नाम दिया है Mera safar, यानी कि अपनी ज़िंदगी के हर सफ़र को पूरा करके अब वो अंतिम सफ़र पर खड़े हैं, मौत के सफ़र पर। मौत आती है तो किस तरह का एहसास होता है, ठीक है, मौत हो जाने के बाद क्या होती है, ये सारी चीज़ें जो है ना इस चैप्टर में बताया गया है। और नॉर्मली हर इंसान देखा जाता है, ऑब्वियसली बात है, हर इंसान जो है ना उसका आखिरी सफ़र मौत का सफ़र होता है। तो मौत आती है तो उस वक्त तक, उस वक्त का कंडीशन कैसा होता है, ठीक है, क्या हमें एहसास होता है, और उसके बाद से मौत हो जाने के बाद क्या होती है, ये सारा चीज़ जो है ना ali sardar jafri इस चैप्टर में बताने की कोशिश किए हैं। और इसीलिए इस चैप्टर का क्या नाम दिए है, Mera safar, यानी कि मेरे ज़िंदगी का सफ़र और मेरा आखिरी यानी कि अंतिम सफ़र मौत का सफ़र, ठीक है। तो चलिए मैं अब आप लोगों को इस कविता के प्रत्येक लाइन को पढ़कर उसका मतलब समझाती हूँ, ठीक है। तो हाँ, ये रहा। तो देखिए, लिखे हैं ali sardar jafri इस कविता के शुरुआत में कि फिर एक दिन ऐसा आएगा, आंखों के दिए बुझ जाएंगे, हाथों के कंवल कुम्हलाएंगे और बर्ग ज़ुबान से नुत्क़ व सदा की हर तितली उड़ जाएगी। यहाँ पर जो है ना बोल रहे हैं ali sardar jafri कि।
ये अपनी ज़िंदगी के हर सफ़र को पूरा कर कर बोल रहे हैं कि फिर एक दिन ऐसा आएगा कि आँखों के दिए बुझ जाएंगे, यानी कि आँखों से जो देखने की ताकत है, जो शक्ति है, जो सलाहियत है, वो ख़त्म हो जाएगी, हम आँखों से देख नहीं पाएंगे, ठीक है। और हाथों के कवल कुम्हलाएंगे, ये जो हाथ से जो है ना वो आ, कोई भी काम करने की जो ताकत है, जो शक्ति है, वो ख़त्म हो जाएंगी। हाथों की से कोई भी काम करने की जो सलाहियत है वो ख़त्म हो जाएंगी। और बर्ग ज़ुबान से नुत्क़ व सदा की हर तितली उड़ जाएगी। और हम हमारे ज़ुबान से जो बोलने की तितली है, जो आवाज़ की तितली है, वो हमेशा के लिए उड़ जाएंगी, यानी कि हम अपने ज़ुबान से बोलने की सलाहियत को खो देंगे, ठीक है। तो ये होता है जब मौत नज़दीक होती है, जब मौत आती है ना, तब ये सारी चीज़ें होती है कि हम देख नहीं पाते हैं, हमारे शरीर की ताकत ख़त्म हो जाती है, ठीक है, हम बोल नहीं पाते हैं। फिर आगे लिखे हैं कि एक काले समुंदर की तह में कलियों की तरह से खिलती हुई मिट्टी की तहों को छेड़ेंगी, मैं पत्ती पत्ती कली कली अपनी आंखें फिर खोलूँगा, ठीक है। यहाँ पर बोल रहे हैं कि एक काले समुंदर की तह में मुझको जब मेरी मौत हो जाएगी तो एक काले समुंदर की तह में मुझे दफना दिया जाएगा, यानी कि मुझे दफना दिया जाएगा, मतलब कब्र में दफना दिया जाएगा, और वो कब्र को काला समुंदर बोल रहे हैं। तो जब मुझको दफना दिया जाएगा तो मेर मैं फिर पत्ती पत्ती कली कली, यानी कि उसी कब्र के ऊपर एक तरह से पेड़ बनकर, पौधा बनकर मैं निकलूँगा, या तो पत्ती या फिर कली बन के निकलूँगा। और जब मैं पत्ती पत्ती कली कली बन के आँखें खोलूँगा ना, और वो उस पत्ती पर जब शबनम की कतरे, यानी कि शबनम की जो बूंद, ओस की जो बूंद है वो घिरी रहेंगी, तो उसको लेकर मैं अपने हाथों पर तोलूँगा, ठीक है। और उसके बाद से शब आ, मैं रंग हिना आहंग गज़ल अंदाज़ सुखन बन जाऊंगा, रुखसार उरूस नौ की तरह हर आंचल से छन जाऊंगा। यहाँ पर बोल रहे हैं कि मैं मेहंदी का रंग बन जाऊंगा, गज़ल का अंदाज़ बन जाऊंगा, ठीक है। और एक तरह से आंचल, दुल्हन की आंचल का, दुल्हन के आंचल में जो चेहरा होता है, दुल्हन की चेहरे का एक तरह से चमक बन जाऊंगा मैं, ठीक है। जाड़ों की हवाएं दामन में जब फसल ख़िज़ां को लाएंगी, रहरू रहरू की जवां कदमों के तले सूखे हुए पत्तों से मेरे हंसने की सदा आएंगी। यहाँ पर बोल रहे हैं कि जो जाड़े का मौसम आएगा और उस वक्त जो है ना पेड़ की पत्तियाँ सूख जाएंगी, एकदम पूरी तरीके से सूख जाएंगी, और उसी पेड़ का तो मैं भी पत्ती रहूँगा ना। Ali sardar jafri बोल रहे हैं कि मैं भी उसी पेड़ का पत्ती रहूँगा, मैं भी वो जो पत्ती रहूँगा वो भी पूरी तरीके से सूख जाऊँगा, यानी कि जो पत्ती है वो भी पूरी तरीके से सूख जाएगी। और जब तेज़ हवाएं चलेंगी तो वो पत्ती टूट कर नीचे गिरेगी, और जब कोई मुसाफिर उसी रास्ते से होकर जाएगा ना, और उस मुसाफिर के पैरों से जब वो पत्ती लिपटेगी तो उससे जो आवाज़ें निकलेंगी ना, वो मेरे हंसने की आवाज़ें होंगी। देखिए कितनी खूबसूरत तरीके से इसको बयान किया गया है। जब पेड़ की पत्ती सूख जाती है और जब टूट कर नीचे गिरती है और जब कोई चलता है ना उस रास्ते से जाता है तो उसके पैरों के नीचे वो पत्ती आती है, यानी कि उस मुसाफिर के पैरों से जब वो पत्ती लिपटती है तो उससे जो कड़ाक की आवाज़ आती है ना, वो उसकी मतलब Ali sardar jafri की हंसने की आवाज़ होगी।
ऐसे मतलब कितनी खूबसूरत तरीके से लिखा गया है। धरती की सुनहरी सब नदियाँ, आकाश की नीली सब झीलें हस्ती से मेरी भर जाएंगी और सारा ज़माना देखेगा, हर किस्सा मेरा अफसाना है, हर आशिक है सरदार यहाँ, हर माशूका सुल्तान यहाँ। यहाँ पर बोला जा रहा है कि धरती की जितनी भी सुनहरी सुनहरी नदियाँ हैं, आकाश की जो नीली सब जितनी भी झीलें हैं, मतलब जितनी भी नदियाँ और जितनी भी झीलें हैं वो मेरी हस्ती से भर जाएंगी, मुझे याद करेंगी। भले ही मेरी मौत हो जाएगी, मैं इस दुनिया में नहीं रहूँगा, लेकिन मेरी यादें जो है ना ये नदियाँ और झीलें याद रखेंगी, ठीक है, मुझे याद करेंगी और सारा ज़माना देखेगा मेरा किस्सा, हर किस्सा मेरा अफसाना है और सारा ज़माना देखेगा, सारा ज़माना मुझे याद करेगा, ठीक है। लेकिन कब याद करेगा? यहाँ पर जो है ना एक चीज़ Ali sardar jafri बताने की कोशिश की है कि अगर इंसान अपनी ज़िंदगी में कुछ करके चला जाता है ना, कोई अच्छा काम, तो उसे पूरी दुनिया याद रखती है। अगर वो मर भी जाए ना तो वो मर कर भी अमर रहता है, क्योंकि मर जाने के बाद भी उस इंसान का नाम लिया जाता है कि देखो कितना अच्छा ये काम किया था, ठीक है। तो अपनी ज़िंदगी में अगर कोई इंसान अच्छा काम किया है और अच्छा काम करके, ठीक है, और तब उसकी मौत हुई है ना, तो पूरी दुनिया, नदी, झील, आसमान, हर चीज़ याद रखता है उस इंसान को, और वही इंसान मर के भी अमर रहता है। अब अगर वो लड़का है, अगर मतलब वो, वो कोई मेल है, अगर वो अच्छा काम करके मरा है तो उस वो इस दुनिया का सरदार बन जाता है, it means उसको याद करता है। अगर कोई औरत है वो भी अच्छा काम करके मर गई तो वो इस दुनिया का सुल्ताना बन जाती है, मतलब वो मर कर भी अमर हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज़ बताने की कोशिश किए गए हैं कि अगर आप लोग भी चाहते हैं कि मर जाने के बाद भी मेरा नाम हो, तो आप लोग भी कुछ अपनी ज़िंदगी में कुछ नई चीज़ें कीजिए, कुछ अच्छा काम कीजिए जिसे लोग और पूरी दुनिया, पूरा ज़माना याद रखे, ठीक है। मैं एक गरेज़ा लम्हा हूँ अय्याम के अफसोस खाने में, मैं एक तड़पता कतरा हूँ मसरूफ़ सफ़र जो रहता है, माज़ी की सुराही के दिल से मुस्तकबिल के पैमाने में, मैं सोता हूँ और जागता हूँ और जाग के फिर सो जाता हूँ, सदियों का पुराना खेल हूँ मैं, मैं मर के अमर हो जाता हूँ। यहाँ पर बोला जा रहा है, ये Ali sardar jafri बोल रहे हैं कि मैं एक गरेज़ा लम्हा हूँ, यानी कि मैं एक गुज़रा हुआ लम्हा हूँ और मैं एक तरह से तड़पता कतरा हूँ जो कि हमेशा सफ़र में मसरूफ़ रहता हूँ, ठीक है, सफ़र में बिज़ी रहता हूँ, कहीं ना कहीं सफ़र करते ही रहता हूँ। और उसके बाद से माज़ी की सुराही, यानी कि गुज़रे हुए ज़माने से लेकर आने वाले समय तक, गुज़रे हुए समय से लेकर आने वाले समय तक समय तक मैं हमेशा सफ़र करते ही रहता हूँ। कभी सोता हूँ, कभी जागता हूँ, कभी जाग के फिर सो जाता हूँ, ठीक है। सदियों से ये पुराना खेल आता रहा है कि मैं मर के भी अमर हो जाता हूँ, ठीक है। यहाँ पर बोला जा रहा है कि कोई भी इंसान जो है ना वो मर के भी अमर तभी होता है जब वो अपनी ज़िंदगी में कुछ अच्छा काम किया हो, ठीक है। तो यहाँ पर यही चीज़ बताने की कोशिश की गई है। तो आप लोग भी चाहते हैं कि आप मर के भी अमर रहें, दुनिया आपको याद रख रखें, तो आप भी अपनी ज़िंदगी में कुछ अच्छा काम कीजिए, लोगों की भलाई कीजिए, तो दुनिया भी आपको याद रखेगी।
ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का पूरा चैप्टर कंप्लीट। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोगों को जो कुछ भी समझाई अगर समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और उसके बाद से आप लोगों को सबसे ज़्यादा शेयर करना है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।